दोस्तों नमस्कार, मैं अजय पत्रकार। महाराष्ट्र में बड़ा खेला हो गया और शरद पवार कब क्या कर दें, किस करवट बैठ जाएं, ये कोई नहीं जानता है। राजनीति के दूरदर्शी शरद पवार ने संन्यास ले लिया। चूंकि शरद पवार ने सबसे पहले भांप लिया आगे की राजनीति कठिन है, मैं बूढ़ा हो गया हूँ, मेरे भतीजे वगैरह आज राजनीति पे मुकाम पर हैं, मेरे ही बनाए हुए मेरे भतीजे हैं, दोनों लोग एक ही परिवार से हैं और उन्होंने शॉर्टकट भी दे दिया है अपने भतीजे को। कुल मिलाकर के शरद पवार ने राजनीतिक रूप से हार मान ली है। हमेशा शरद पवार दूरदर्शी रहे हैं। यही नहीं, शरद पवार ने अपनी भी हार मानी और साथ में अपने गुट MVA की हार मान ली, क्योंकि शरद पवार ये समझ गए MVA का ना कोई नेता है ना कोई सिद्धांत है, किसी पार्टी के पास सिंबल नहीं बचा हुआ है। शरद पवार का सिंबल घड़ी उनके पास, पार्टी उनके पास, संगठन सब अजीत के पास। यही Shiv sena का है कि Shiv sena में भी कुछ नहीं बचा, यूबीटी में उद्धव के पास कुछ नहीं, सब कुछ शिंदे के पास चला गया। अब आप देखिए क्या स्थिति है। MVA ने हार मान ली शरद पवार के उससे। शरद पवार का सन्यास शरद पवार ने स्पष्ट कह दिया। बिल्कुल यही हुआ कि नाव से में चढ़ करके नदी पार करके युद्ध के मैदान में नदी पार के युद्ध लड़ना था, मगर ना युद्ध लड़ना तो दूर रहा, मैदान में उतरना तो दूर रहा, उसके पहले नदी पार के पहले ही कोई योद्धा अगर हार मान ले, नदी पार करने से मना कर दे, युद्ध लड़ने से मना कर दे आगे की, तो यह बहुत साफ है, ये उसकी दूरदर्शिता है कि बेवजह नदी भी पार कीजिए और युद्ध भी लड़िए, हार भी जाइए। उसके पहले शरद पवार ने संन्यास की घोषणा कर दी। शरद पवार ने यह भी कह दिया कि अब मैं राजनीति में नहीं रहूँगा, मैंने 30 साल राजनीति कर ली, फिर मैंने मेरे भतीजे ने 30 साल की, और स्पष्ट इशारा दे दिया कि अब हम किनारे हो रहे हैं, बेटे का, पोते का और भतीजे का अब आगे का इतिहास होगा, ये भी उन्होंने कह दिया। उद्धव-कांग्रेस सदमे में है। उद्धव-कांग्रेस के पास ये पोजीशन, मैं आपको बता दूं, Congress के एक विधायक ने जिसको सिंबल मिल गया, टिकट मिल गया, नामांकन सब हो गया, नामांकन वापस भी होने की स्थिति आ गई, उसने चुनाव लड़ने से मना कर दिया। क्यों? क्योंकि वो हार देख करके। इसके पहले भी Congress के 5 एमएलए को टिकट दी जा रही थी, उन्होंने मना कर दिया था, फिर दूसरे लोगों को टिकट दी गई।
उन दूसरों में से एक ने मना कर दिया। यही नहीं आपको बता रहे हैं, सुनने में आ रहा है Congress के 12 प्रत्याशी वो चुनाव लड़ने के अनिच्छुक थे, उनको संगठन समझा रहा आपको लड़ना ही होगा, क्योंकि स्थितियां जो देख रहे हैं। यही पोजीशन यूबीटी की है। यूबीटी के तमाम विधायक ये कह रहे हैं कि अब हमको लड़ने से फ़ायदा क्या है, समझ में नहीं आ रहा है। सिंबल उनके पास है, लोग सिंबल पे मोहर लगाएंगे, सिंबल उनके पास है, पार्टी उनके पास, कैडर उनके पास, ये Shiv sena का मानना है। दूसरा, जो बाल ठाकरे की जो की, की मान्यता है वो अब उद्धव के साथ नहीं रही, वो रह गई खास तौर से MVA गठबंधन की। इन सबके साथ भी एक बड़ी बात आ रही, वहाँ एक लीडर उभर के आ रहा बहुत तेज़ी से, जिसके प्रति सभी दलों का आम जनता की सहानुभूति है, वो devendra fadnavis है। अब आपको बता रहे BJP गुट इसमें सबसे ज़्यादा जो इसका फायदा होने जा रहा है वो बीजे, BJP गुट और अजीत पवार का। सारी शरद पवार की राजनीति अजीत पवार को ट्रांसफ़र हो रही है और BJP को फायदा हो रहा है। तमाम ऐसे चीज़ें हो गई जिससे आप सुने शरद पवार को सोचने, शरद पवार ने ऐसा क्यों किया ये भी मैं आपको बता रहा हूँ। उन्होंने ये भी कहा मैं सत्ता में नहीं रहूँगा लेकिन लोगों के लिए काम करना जारी रखूँगा। साफ कह दिया मैं सत्ता पे नहीं रहूँगा, इसका मतलब सत्ता जो है वो अजीत पवार के पास है, उनके पास सत्ता रहने दूंगा, मैं सत्ता पे दखल नहीं करूंगा, मगर आम पब्लिक का काम करना, ये स्पष्ट उन्होंने वॉकओवर दे दिया। हालांकि उनकी एक इच्छा और है कि मेरी बेटी और मेरे पोते को भी पुनर्वास मिल जाए, ये भी उनकी इच्छा है। तो आपको बता दें अजीत पवार और सुप्रिया सुले में कोई ज़्यादा मतभेद नहीं है। मैं आपको बता दूं अजीत पवार बहुत दूरदर्शी व्यक्ति हैं और शरद पवार भी। इसके पहले जब अजीत पवार का BJP से ये हो रहा था, शायद संभव है कि ये लोग कुछ बातचीत कर रहे हैं, तब सुप्रिया सुले ने कहा था दो बड़ी खबरें होंगी, एक केंद्र में परिवर्तन होगा और एक स्टेट में होगा। उनका इशारा अपने लिए था कि केंद्र में वो शायद मंत्री बना दी जाएं और स्टेट में अजीत कुमार, अजीत पवार आ जाए उप मुख्यमंत्री वगैरह में या मुख्यमंत्री में। मगर सुप्रिया सुले की बात बनी नहीं, तब ये डिवीज़न हुआ, जबकि डिवीज़न पहले भी होना था। कुल मिलाकर सुप्रिया सुले और अजीत पवार बाद में एक साथ होंगे और संभावना पब्लिक ये कह रही BJP में ही होंगे। आगे आप देखिए वो ये भी कह रहे हैं सूखा प्रभावित क्षेत्रों और समाज के हाशिए पर पड़े तबकों के लिए काम करता रहूँगा। सूखे के लिए उन्होंने कहा, उनका बहुत स्पष्ट है कि जो सरकार, मौजूदा सरकार है भाजपा महायुति की, ये सूखा प्रभावित लोगों को मदद कर। अब आप देखिए कि दोनों लोगों की राजनीतिक बहुत हल्के मतभेद हैं। एक परिवार, एक राजनीति, एक कार्यकर्ता दोनों के साथ है, दोनों का एक संगठन है। अजीत पवार को शरद पवार डायरेक्ट पूरे पावर नहीं दे रहे थे, इस बात की लड़ाई। आज ये है कि शरद पवार का 90 परसेंटेज कार्यकर्ता अजीत पवार के साथ, इस बात को इन्होंने एहसास किया। शरद पवार उन लोगों में है, जब BJP अल्पमत में जीत के आई थी तो उन्होंने Shiv sena या Congress को समर्थन देने की जगह समर्थन BJP को दिया था। पूरे MVA गुट ने हार मानी, शरद पवार का संन्यास, उद्धव-कांग्रेस सदमे में BJP गुट व अजीत की पौबारा। महाराष्ट्र चुनाव के बीच शरद पवार ने रिटायरमेंट पे एक बड़ी टिप्पणी भी की है कि मुझे कहीं रुकना चाहिए। राष्ट्रवादी Congress पार्टी के प्रमुख शरद पवार ने मंगलवार को राजनीति से संन्यास लेने के संकेत दिए। वहीं वरिष्ठ राजनेता ने कहा, उन्होंने चौदह बार चुनाव लड़ा है और नई पीढ़ी को जिम्मेदारी सौंपने की जरूरत पर जोर दिया। बहुत साफ हुआ, मैं चौदह बार लड़ चुका हूं, अब नहीं लड़ूंगा। अब वो अजीत पवार को अपरोक्ष रूप से बैकिंग कर रहे हैं, वो राजनीति अपने घर पर ही चाहते हैं। तो कुल मिला के उन्होंने कह दिया अब मैं राजनीति पे नहीं रहूँगा। बहुत स्पष्ट उनका संकेत। मैं आपको ये भी बता दूं, शरद पवार ने जिस समय राजीव गांधी एक्सपायर हुए हैं उस समय शरद पवार राजीव गांधी के बहुत ज़बरदस्त विरोधी थे, बहुत ज़बरदस्त विरोधी थे। इसके बाद जब Congress आई तब आपको बताना है Sonia Gandhi को प्रधानमंत्री बनाने के Congress से बात चली। पार्लियामेंट के अंदर एकदम से जो सोनिया जी के साथ थे, सोनिया जी को बहुत मानते थे, शरद पवार ने सबसे पहला विरोध किया, लोकसभा अध्यक्ष पी एस संगमा ने किया और तारिक अनवर ने कहा, बोलकर बिल्कुल नहीं, सोनिया जी इस योग्य नहीं है। और ये भी कहा था ये परिवार अब इस योग्य नहीं। पार्लियामेंट के अंदर शरद पवार ने बात Congress के वरिष्ठ नेता होके लोकसभा अध्यक्ष संगमा ने और Congress के नेता तारिक अनवर ने कहा, विद्रोह कर दिया, Congress टूट गई। शरद पवार वो हैं, अंदर से राजीव जी से भी वो और सोनिया जी से स्पष्ट चिढ़ते थे। सोनिया जी को प्रधानमंत्री नहीं बनने दिया, जिस व्यक्ति ने खुला विरोध किया Congress के अंदर पार्लियामेंट, वो शरद पवार। और Rahul Gandhi को भी शरद पवार आत्मा से सत्ता पे नहीं आने देना चाहते। उस चीज की ताबूत की राजनीति की ताबूत की Congress के गठबंधन की आखिरी कील उन्होंने ठोक दी। एंड टाइम पर कह दिया कि मैं संन्यास ले रहा हूं और समर्थन एक प्रकार से वापस हो गया। Congress जो है युद्ध के मैदान पर लड़ने के लिए अब न दरिया ही जब पार नहीं करेगी तो युद्ध क्या लड़ेगी। ये स्थिति शरद पवार ने नहीं, ये एक बार नहीं, उन्होंने कई बार Congress को इसी तरह उनको Congress की हैसियत दिखा दी, खुल करके BJP का समर्थन कर दिया था, जबकि वहाँ सभी दल कह रहे थे सांप्रदायिक। जब इन्होंने चुनाव लड़ा उसके पहले BJP सांप्रदायिक का, मैं Congress को सत्ता में नहीं आया। वही चीज़ शरद पवार फिर कर रहे हैं।
यही नहीं, आपको ताजुब की बात बता दें किस तरह राजनीति बदल रही है, करवट बदल रही। शरद पवार ने देखा कि धनखड़ जाट टोटल भाजपा में चली गई, महाराष्ट्र का यादव भाजपा में चला गया, दलित जो था, जो भाजपा में नहीं था, वो दलित टोटल Congress और Shiv sena विरोधी हो गया, वो भाजपा में। जो अति दलित है वो टोटल भाजपा में, और जो सब वहाँ का दलित जो अच्छी सुविधा क्रीमी लेयर वाला है वो भी भाजपा की ओर झुकाव ले रहा है धीरे धीरे, मगर अति दलित पूर्णतया भाजपा की ओर। जब ये सब इन्होंने देखा कि सब कुछ है, मराठों ने क्या किया कि जांगड़े ने बाकायदे अपने नाम वापस ले लिया, उसका फायदा किसको हो रहा? devendra fadnavis को, भाजपा के शिंदे को, इनको फायदा हो रहा, भाजपा को फायदा हो रहा। दूसरी devendra fadnavis का एकदम से जिस तरह से आभा मंडल हुआ है, लोग उनकी सादगी पे समर्थन दे रहे हैं। ये भी एक वजह है कि शरद पवार ने बाकोवर दे दिया है कि मेरे भतीजे को भी साथ लिए रहो। अब आप देखिए ये पोजीशन क्या है इस समय। यही नहीं, शरद पवार की जो चौंकाने वाली बात है, आपने गौर कीजिए, उन्होंने ये भी कहा है, उप मुख्यमंत्री अजीत पवार के योगदान की सराहना की है, अजीत पवार का नाम लेके बुराई नहीं की, उप मुख्यमंत्री अजीत पवार के योगदान की सराहना की, लेकिन इस बात पर जोर दिया कि अगले तीन दशकों तक क्षेत्र के विकास के लिए नए नेतृत्व की जरूरत है। पूर्व केंद्रीय मंत्री ने कहा कि अब भविष्य के लिए तैयारी करने का समय आ गया है, हमें ऐसा नेतृत्व तैयार करने की ज़रूरत है जो अगले तीस वर्षों तक काम कर सके। उन्होंने कहा कि हर किसी को अवसर मिलना चाहिए और उन्होंने कभी किसी को पीछे नहीं रखा है। स्पष्ट उन्होंने कहा कि मैंने अपने भतीजे को पीछे नहीं रखा, किसी को, सबको बढ़ाया। अब आगे की भविष्य, उन्होंने भाजपा को भी एक प्रकार से एक लेसन दिया है और एक सजेशन दिया है कि आप हित की सोचिए, अजीत पवार को भी अच्छे ढंग से एडजस्ट किए रहिए और ख़ास तौर से विकास की ओर सोचिए। मुझे इस बात की चिंता मैं इसलिए ले रहा हूँ संन्यास की आप लोग अच्छे ढंग से चलाएं। अजीत पवार की भी बड़ाई की है। अब आप देखिए, शरद पवार का Modi के प्रति बहुत अच्छा सम्मान है और दोनों लोग आपको बता रहे हैं अंदर से एक आवाज़ में एक है शरद पवार। तो इस सबके साथ devendra fadnavis शरद पवार की बहुत इज्जत करते। कई मामलों में ऐसा भी हुआ कि devendra fadnavis शरद पवार के सामने बोले नहीं, उसकी वजह है कि उनका उम्र का लिहाज करना। ये शरद पवार ने खुद एक बार कहा था कि devendra fadnavis मेरे सामने इसलिए नहीं कह रहे हैं, अगर ये बात तुम लोग उठा दोगे तो devendra fadnavis बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाएंगे, आप लोगों को लताड़ देंगे, मगर हमारी इज्जत करते हैं। इसका ये बात खुद स्वयं शरद पवार ने कही थी। अब देखिए क्या है, शरद पवार ने ये भी महसूस किया कि बंगाल में ज्योति बसु ने क्या किया, सत्ता चलाई शुरू से लास्ट तक, बहुत अच्छी। लास्ट में खुद रिटायरमेंट हो गए, ज्योति बसु की इज्जत बनी रही। उसके बाद जब दूसरे भट्टाचार्य बनाए गए, उनकी सत्ता बाद में चली गई। ये चीज़ उन्होंने महसूस की, बीजू पटनायक की महसूस की, सबकी। इसीलिए शरद पवार ने इज्जत के लिए वॉकओवर दे दिया है भाजपा को। कुल मिलाकर के शरद पवार का ये भाजपा को एक वॉकओवर है। दोस्तों नमस्कार, मैं अजय पत्रकार।